हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का एक बार फिर से ASP Coaching Jaipur में बहुत बहुत स्वागत। मैं हूं आरपी यादव और आज अपन बात करने वाले हैं इस लेक्चर में चट्टानों की। चट्टानें क्या होती है, किस प्रकार से फॉर्मेशन होता है, कौन-कौन सी चट्टानें होती है, देन किन चट्टानों की क्या-क्या विशेषताएं होती है और इन विशेषताओं का आपका मृदा पे क्या प्रभाव पड़ता है, ये सारी चीज़ें अपन क्लियर करने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं आग्नेय चट्टानें। वैसे अपने लास्ट लेक्चर में क्लियरली ये ध्यान में रखा था कि तीन प्रकार की चट्टानें मुख्य रूप से आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले बात कर रहे हैं आग्नेय चट्टानें। देखिए, चट्टानों का जो निर्माण होता है वो आपके ज्वालामुखी के लावे के जमने से होता है। यानी लावा क्या होता है, गर्म, एंड जब तरल पदार्थ का तापमान कम होता है तो वो सॉलिड में यानी कि ठोस में परिवर्तित हो जाता है और जो ठोस संरचना बनती है वो बनती है आपकी चट्टानें। चट्टानें मुख्य रूप से तीन प्रकार की आपने डिस्कस की थी, इसमें आग्नेय, अवसादी और रूपांतरित या कायांतरित। सो पहले अपन बात करते हैं आग्नेय चट्टानें। देखिए, ताप के कारण पिघले हुए लावा, ज्वालामुखी का जो लावा है वो ताप के प्रभाव से क्या होता है, पिघला हुआ, इसको बोल रहे हैं आप लावा। पृथ्वी की सतह या सतह के अंदर ठोस रूप में एकत्रित होने से बनी हुई चट्टान आपकी क्या कहलाएगी, आग्नेय चट्टानें। यानी कि ये आपका पृथ्वी है और इस पृथ्वी के गर्भ से जो लावा निकल रहा है, इस गर्भ से जो निकलने वाला लावा है ये आपका या तो पृथ्वी की सतह पर, देखिए इसमें दो कंडीशन है, पृथ्वी की सतह या सतह के अंदर, पृथ्वी की सतह से बाहर भी निकल सकता है और अंदर भी ये जम सकता है, और वो आपका जमने के बाद में ठोस रूप धारण जो कर रहा है उसको आप क्या बोल रहे हैं, आग्नेय चट्टान। मूल रूप से अगर बात करें, ये चट्टान डायरेक्टली जो आपका लावा निकला है, डायरेक्ट जो लावा निकला है उसी के जमने से, हालांकि वो पृथ्वी के बाहर भी हो सकता है, पृथ्वी की आंतरिक सतह में भी मौजूद हो सकता है, और उनसे बनी हुई चट्टान आपकी क्या कहलाती है, आग्नेय चट्टान। उसको आप नाम देते हैं आग्नेय चट्टान। देखिए, ये चट्टानें सबसे पुरानी, मतलब कि जब लावा निकल रहा है तो सबसे पहले जो चट्टान बन रही है वो आग्नेय है। सबसे पहले बनने वाली जो चट्टान है वो कौन सी है, आग्नेय ही है, क्योंकि लावा जो आपका जम रहा है तो प्रथम रूप से, प्राथमिक रूप से जो चट्टानों का निर्माण हुआ है वो आपकी आग्नेय चट्टानें हैं। तो यहाँ पे इसकी विशेषताएं हैं, सबसे पुरानी एवं अन्य चट्टानों की जन्मदात्री होती है, यानी कि जो बाद की जो चट्टानें बनेगी वो इसी चट्टान से बनती है, तो इसलिए इसको नाम दिया गया है प्राथमिक चट्टान। यानी कि अवसादी और जो कायांतरित है, रूपांतरित है, वो भी इसी में कुछ बदलाव आएगा। इसके संगठन में जो बदलाव आएगा उसी मूल पदार्थ से बनती है। यानी कि आग्नेय चट्टानों का जो मूल पदार्थ है वो है ज्वालामुखी का लावा। ठीक है, इन इसलिए इसको क्या बोला जा रहा है, प्राथमिक चट्टान बोला जा रहा है। अन्य चट्टानों की जन्मदात्री या प्राथमिक इसको पुरानी सबसे बोला जा रहा है। थल मंडल का लगभग 95% भाग इन्हीं चट्टानों का बना होता है। और जब बात कर रहे हैं आपका थल मंडल, लिथोस्फीयर जिसको बोल रहे हैं, उसका 95% तक जो भाग बना हुआ है डियर स्टूडेंट, वो इन्हीं चट्टानों का बना होता है। यानी कि चट्टानें मुख्य रूप से जो तीन प्रकार की होती है, इन तीन प्रकारों में सबसे महत्वपूर्ण जो चट्टान है वो है आग्नेय चट्टान। आग्नेय चट्टानों का जो विकास हुआ है ज्वालामुखी के पिघले हुए लावे के जमने के कारण होता है। आगे अपन बात करेंगे अवसादी चट्टानें। तो अवसादी चट्टानें और कायांतरित जो चट्टानें हैं उनका भी जन्म किससे होता है, आग्नेय चट्टान से ही होता है। अब देखिए बात कर रहे हैं उत्पत्ति के आधार पर आग्नेय चट्टानों को दो भागों में विभाजित किया जाता है। यानी उनकी उत्पत्ति जो हुई है, उत्पत्ति के आधार पर बात करते हैं तो इसको दो भागों में बांटा गया है। देखिए कौन कौन से दो भाग हैं। सबसे पहले बात कर रहे हैं यहां पे आंतरिक आग्नेय चट्टानें। आंतरिक क्यों बोला है, देखिए ज्वालामुखी के उद्गार का लावा, जो लावा निकल रहा है वो बाहर ना निकल के पृथ्वी के अंदर ही ठंडा होकर चट्टान का रूप कर लेता है। यानी कि अपन ने स्टार्टिंग में क्या पढ़ा कि इसका लावा या तो पृथ्वी के अंदर होगा या पृथ्वी की सतह से बाहर होगा। लेकिन इस कंडीशन में क्या हो रहा है आंतरिक में कि जो लावा था वो पृथ्वी के बाहर नहीं निकल पाया है और वो अंदर ही सतह पे क्या हो गया है, जमा हो गया है। इससे बनने वाली जो मृदाएं, इससे बनने वाली जो चट्टानें हैं वो आंतरिक आग्नेय चट्टान कहा जाता है। ये चट्टान धीरे धीरे ठंडी होकर क्रिस्टलीय रूप धारण कर लेती है। यानी कि ज्वालामुखी का जो लावा है वो बाहर नहीं निकल पा रहा है, लेकिन छोटे छोटे क्रिस्टल बना रहा है और क्रिस्टल के रूप में वो अंदर ही जमा होता चला जा रहा है। इसकी एग्जाम्पल है ग्रेनाइट। सबसे इंपॉर्टेंट है ग्रेनाइट, क्वार्ट्ज, डायोराइट और सिएनाइट। सबसे इंपॉर्टेंट आपका ग्रेनाइट है। देखिए कई बार पूछा जाता है आपको, तो याद रखिएगा कि ग्रेनाइट एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आग्नेय चट्टान का उदाहरण माना जाता है। इसी प्रकार से बात करें आपका संगमरमर, जिसको मार्बल आप बोलते हैं, तो आप क्या सोचते हैं कि ग्रेनाइट जो है वही मार्बल है, मार्बल है वही ग्रेनाइट है। हालांकि ये अलग अलग चट्टानें हैं और इनका एक दूसरे से कोई संबंध भी नहीं है। ठीक है, तो ये आपको जानकारी में होना चाहिए।
सेकंड की बात करते हैं, सेकंड कौन सा आपका? बाह्य आग्नेय चट्टानें, यानी कि ये पृथ्वी की सतह से बाहर निकल आया है लावा और सतह के ऊपर जो है आके फिर जम रहा है, तो इसको बनने वाली जो चट्टानें होगी आग्नेय, लेकिन आग्नेय में भी उत्पत्ति के आधार पर ये बाह्य आग्नेय के रूप में विभक्त की गई है। देखिए बात कर रहे हैं ज्वालामुखी के फटने के फलस्वरूप लावा सतह से बाहर आता है एवं ठंडा होकर शीघ्र ही ठोस पिंड के रूप में धारण हो जाता है, इसे बाह्य चट्टान कहा जाता है, बाह्य आग्नेय चट्टान कहा जाता है। एग्जाम्पल की बात करते हैं बेसाल्ट और रायोलाइट। देखिए ये किसके आधार पे है, इसकी जो उत्पत्ति हुई है उत्पत्ति के आधार पे आपने विभक्त किया है। इसी प्रकार से अगर बात करते हैं रासायनिक संगठन के आधार पर, इनमें पाए जाने वाले जो खनिज हैं, इन खनिजों की मात्रा के आधार पर आप अगर इसको विभक्त करते हैं तो ये मुख्य रूप से तीन प्रकार के रूपों में बांटी गई है। उत्पत्ति के आधार पे कि उत्पत्ति जो हुई है उसमें लावा सतह के बाहर जम रहा है या आंतरिक सतह पर ही जम रहा है, इस आधार पे ये दो प्रकार की होती है। और यहां बात कर रहे हैं इनमें पाया जाने वाला रासायनिक पदार्थ यानी कि खनिज की उपस्थिति के आधार पे। खनिज की उपस्थिति के आधार पे अगर बात करते हैं तो ये मुख्य रूप से तीन प्रकार के प्रकारों में बांटी गई है। देखिए कौन-कौन से प्रकार हैं। देखिए मुख्य रूप से यहाँ पे अम्लीय, माध्यम अम्लीय और भास्मिक आग्नेय चट्टानों के रूप में इसको बांटा गया है। यानी कि ये आपका पीएच के आधार पे बोल सकते हैं कि या तो अम्लीय प्रकृति की होगी या मध्यम प्रकृति की होगी या क्षारीय की। लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इनमें पाया जाने वाला जो सिलिका है, इस सिलिका के आधार पे इनको बांटा गया है। सिलिका की जो प्रकृति होती है वो अम्लीय होती है, तो सिलिका कितना मात्रा में इसमें उपस्थित है उसी उस श्रेणी में इसको रखा गया है। देखिए बात करते हैं अम्लीय आग्नेय चट्टानें, इन चट्टानों में सिलिका की मात्रा पैंसठ से पिचासी प्रतिशत होती है। इनमें सिलिका की जो मात्रा है उसके आधार पर अम्लीय, माध्यमिक या फिर क्षारीय में बांटा गया है। देखिए सिलिका की मात्रा बहुत ज़्यादा पाई जा रही है, 65 से लेके 85 परसेंट तक इसमें क्या होता है, सिलिका कंटेंट होता है और सिलिका अम्लीय चट्टानों का निर्माण करता है, जैसे ग्रेनाइट और सैंडस्टोन, ग्रेनाइट और सैंडस्टोन। ठीक है, दूसरा बात कर रहे हैं माध्यमिक आग्नेय चट्टानें, यानी कि इनमें चट्टानों की जो सिलिका की जो मात्रा है चट्टानों में वो 55 से 65 के बीच में होती है, 55 से 65 के बीच में होती है। जैसे बात कर रहे हैं एंडीसाइट, एंडीसाइट, डायोराइट और सिएनाइट। तो ये आपकी कौन सी हो गई? अम्लीय, जिसमें 65 से अबाउ था, 55 से 65 के बीच में है उसको आपने मीडियम बोला है, इंटरमीडिएट बोला है। और यहाँ पे भास्मिक यानी कि बेसिक, जिसमें 45 से 55% तक ही आपका सिलिका कंटेंट पाया जाता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है बेसाल्ट और लाइमस्टोन। सो स्टूडेंट, यहाँ पे आपको एग्ज़ाम में अगर पूछा जाता है कि उत्पत्ति के आधार पे आप चट्टानों को, अम्लीय आग्नेय चट् आग्नेय चट्टानों को समझाइए, तो आप आराम से समझाएंगा, जिसमें आपके अम्लीय और क्षारीय को आपको अलग रखना है। ये आपका रासायनिक संगठन के आधार पे है और वो आपकी उत्पत्ति के आधार पे है। उत्पत्ति के आधार पे दो प्रकार होते हैं, एक बाह्य और एक आंतरिक। और रासायनिक संगठन के आधार पे अम्लीय, मध्यम और क्षारीय चट्टानों के रूप में आप आपने आग आग्नेय चट्टानों को समझा देंगे। सो आपको कोई डाउट नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आपकी आग्नेय चट्टानों की विशेषताएं। देखिए, इन चट्टानों के बारे में जानने से पहले ये जानना जरूरी होगा कि ज्वालामुखी का जो लावा है वो जब ठंडा होता है तो वो किसी प्रकार से अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड नहीं होता है, वो पूरा का पूरा एक ठोस पिंड में जमता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इसमें किसी प्रकार की फोल्डिंग, परतें नहीं पाई जाती है। ठीक है, ज्वालामुखी का जो लावा होता है जब वो मुख्य रूप से जिस स्थान पे जम रहा है, ठीक है, तो उसमें किसी प्रकार से परतों का निर्माण नहीं होता है, क्योंकि वो तरल होता है। वो तरल होता है, उसमें अलग-अलग कोई परतें नहीं पाई जाती है। जब वो पूरा का पूरा जमेगा तो एक ठोस संरचना बनाएगा जिसमें किसी प्रकार के कोई स्तर नहीं होंगे, किसी प्रकार की कोई परतों के रूप में आपको इसमें फोल्डिंग नहीं मिलेगी, अर्थात ये स्तरहीन होती है, यानी इसमें अलग-अलग फोल्डिंग, अलग-अलग जो लेयर है उनका अभाव होता है। ये क्रिस्टलीय होती है, परंतु क्रिस्टलों की संख्या व स्वरूप अनिश्चित होता है। इसमें क्या होते हैं, क्रिस्टल होते हैं, छोटे-छोटे क्रिस्टल होते हैं, लेकिन इनकी संख्या कितनी होगी, इनका स्वरूप कैसा होगा, इस प्रकार का कोई डिटेल नहीं मिला है। इनमें गोल कणों का अभाव होता है, परंतु अपसे के दौरान टूटने से गोल कणों का निर्माण होता है। ये इस प्रकार का कोई मटेरियल है, देखिए इस प्रकार से कोई मटेरियल है, ये पूरा का पूरा लावा है, पूरा का पूरा जम गया।
डायरेक्टली ये ठोस रूप में परिवर्तित हो गया, इसमें कोई परतें नहीं है। इस प्रकार से आप देखना चाहें कि इस प्रकार से इसमें परतें मौजूद होगी, ये परतों का इसमें अभाव होता है। कण भी जो है वो गोल नहीं होते हैं, यानी कि इसमें गोल कणों का अभाव होगा। लेकिन जब ये टूटेगी, जब ये इनका अपक्षय होता है, तो इससे बनने वाले जो फ्रैगमेंट है, जो टुकड़े हैं, उनका आकार, उनकी संरचना गोल होती है। ठीक है, ये चट्टानें सघन यानी कि ज़्यादा कॉम्पैक्ट होगी, ज़्यादा सघनता से ये ठोस रूप में बनी होगी। अति कठोर, ज़्यादा सघनता है तो सीधी सी बात है कठोर होगी और संगठित होती है। कैसी होगी? संगठित होगी। ये किसी प्रकार से कोई इसमें विकृति नहीं पाई जाती है, बिल्कुल ठोस संरचना के रूप में ये देखने को मिलती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करते हैं आपके मुख्य आग्नेय चट्टानों की। कौन कौन सी मुख्य आग्नेय चट्टानें हैं जिनके फलस्वरूप आपकी मृदाओं का निर्माण होता है या मृदा निर्माण में किस प्रकार से इनके गुण सहायता करते हैं। देखिए सबसे पहला है ग्रेनाइट। ठीक है, ग्रेनाइट। ये चट्टानें कठोर, क्रिस्टलीय, मोटे दाने वाली, अम्लीय व संकुचित होती है। इनका रंग हल्का होता है, इसके दाने चमकदार होते हैं, इनके दानों में चमकदार होती, चमक होती है, अम्लीय प्रवृत्ति की होती है। आपने देखा अभी आपने जो लास्ट क्लासिफिकेशन किया है वो ग्रेनाइट को भी आपने अलग से बांटा है सिलिका की मात्रा के आधार पे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो एक तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है इसमें चमक और दूसरी चीज है इसकी अम्लीय प्रकृति। ठीक है, ये feldspar, mica, quartz, hornblende, orthoclase चट्टानों से बनी हुई होती है। यानी कि इसका संगठन आप, आप देखते हैं तो इसमें जो खनिज है वो कौन-कौन से खनिज होंगे, इसमें फेल्सपार होगा, माइका, क्वार्ट्ज, हॉर्नब्लेंड, ऑर्थोक्लेज, इससे ये बनी होती है। ठीक है, यहाँ पे ऑर्थोक्लेज क्या आएंगे, खनिज, ऑर्थोक्लेज खनिजों से बनी होती है। तो इसका रासायनिक संगठन आप इस प्रकार से समझ सकते हैं कि मुख्य रूप से जो प्राथमिक आप खनिज बोल रहे हैं, प्राथमिक खनिज में बात कर रहे हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है फेल्सपार, उसके बाद में क्वार्टेजाइट और माइका। ठीक है, अगर मैं बात करूं यहाँ पे ये अप्रोक्सीमेटली 48% होता है, ये आपका 35% होता है और माइका आपका 10% होता है। अर्थ क्रस्ट का अगर आप कंपोजिशन देखेंगे तो आगे आपको यही मिलेगा कि सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला जो खनिज है वो होता है फेल्सपार, देन क्वार्ट्ज और 10% के लगभग क्या होती है इसमें माइका। ठीक है, तो ये आपके सारे के सारे खनिज मिलके जो मुख्य रूप से आपका इस चट्टान का निर्माण कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं बेसाल्ट।
ये चट्टानें सूक्ष्म क्रिस्टलीय गठन वाली होती है। इनका भी रंग कैसा होता है, गहरा। इसका रंग देखो क्या होता है, गहरा होता है। एवं अधिक गहरे रंगों में गहरे हरे रंग से लेकर काले रंग की पाई जाती है। आमतौर पे इनका रंग गहरा भूरा या काला होता है। कुछ हरे भूरे नीले रंग में भी ये पाई जाती है। बेसाल्ट कठोर दानेदार वाली होती है। ये भास्मिक प्रवृत्ति की होती है, यानी कि इसमें सिलिका की मात्रा जो होती है वो ग्रेनाइट के तुलना में कम होती है, इसलिए ग्रेनाइट का जो पीएच है वो क्या होता है, कम होता है, जबकि इसका पीएच ज़्यादा होता है। ठीक है, तो अब यहाँ से एक चीज़ निकल के आ रही है कि अम्लीय चट्टानें, यानी कि ग्रेनाइट से अगर चट्टान बनती है, आ, सॉरी मृदा बनती है, तो उसका जो पीएच है वो क्या होगा, कम होगा। क्यों? क्योंकि इसमें सिलिका कंटेंट ज़्यादा है और सिलिका एक प्रकार से अम्ल का काम करता है। उसी प्रकार से बात कर रहे हैं बेसाल्ट, तो बेसाल्ट में आपके क्षार ज़्यादा होंगे, उसमें सिलिका की मात्रा कम होती है, तो इससे बनने वाली जो चट्टानें होगी उनकी प्रवृत्ति भी कैसी होगी, मृदाएं जो होगी उसकी प्रवृत्ति कैसी होगी, बेसिक यानी कि भास्मिक। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं आपकी दूसरी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चट्टान है वो है अवसादी। देखिए इसके नाम से ही पता चल रहा है अवसादी या सेडिमेंट्री। सेडिमेंट्री का मतलब होता है कि कोई भी चीज़ किसी माध्यम के द्वारा बहकर अगर आई है और वो एक जगह आके जमा हुई है तो उसको बोलते हैं सेडिमेंटेशन, और इसका नाम भी क्या है, सेडिमेंट्री रॉक। देखिए आग्नेय चट्टानों के अपसे, अब देखिए यहाँ आग्नेय चट्टानें जिनको मूल चट्टानें आप बोल रहे थे या आप जन्मदात्री बोल रहे थे, वो किस प्रकार से जन्मदात्री है। देखिए आग्नेय चट्टानों के अपक्षय से, आग्नेय चट्टानों का क्या हो रहा है यहाँ पे, अपक्षय हो रहा है भौतिक, रासायनिक और जैविक से के फलस्वरूप प्राप्त सामग्री, इसके अपक्षय से जो प्राप्त सामग्री है यानी कि जो मटेरियल है वो किसी ना किसी माध्यम से प्राप्त सामग्री, जिसको आप बोल रहे हैं यहाँ पे तलछट, सेडिमेंट रॉक को एक स्थान से दूसरे स्थान पे जमा होने से। आप देखिए ये एक स्थान से जहां मूल चट्टान थी उस स्थान से चल के दूसरे स्थान पे जाके क्या हो जाते हैं, जमा हो जाते हैं। ठीक है, और देखिए यहां इस प्रकार से कोई मटेरियल, जैसे मान लीजिए ये इसका मूल स्थान है, यहां से कोई चीज बहकर जा रही है, तो ऐसे तो है नहीं कि सारी की सारी एक साथ चली जाएगी, तो लगातार जाके क्या हो रही है, जमा हो रही है। इस प्रकार से उसका जमाव चलता रहता है।
इस प्रकार से उसका जमाव चलता रहता है, एक साथ कोई भी चीज़ नहीं जा सकती बहकर। तो जैसे जैसे जाके ये जमा हो रही है वैसे वैसे वहाँ पे एक परत का निर्माण हो रहा है। वैसे वैसे क्या हो रहा है, एक परत का निर्माण हो रहा है और इसीलिए इनका नाम दिया गया है अवसादी या परतदार चट्टान। ठीक है, अब ये दूसरे स्थान पे जो जारी है, ये जो तलछट, यहाँ पे ये तो तलछट है वो किसी दूसरे स्थान पे जाके जमा हो रहा है। पहली चीज तो यहाँ एक स्थान से दूसरे स्थान पे ले जाने के लिए इसमें कई कारक इसकी सहायता करते हैं, जिसमें बात कर रहे हैं मुख्य रूप से, मुख्य रूप से कौन का, कौन सा कारक होगा, जल होगा और वायु। तो यहाँ परतदार जो चट्टानों का निर्माण हो रहा है, अवसादी चट्टानों का जो निर्माण हुआ है, वो आग्नेय का जो अपक्षय है, आग्नेय का जो अपक्षय है वो जल या वायु के माध्यम से एक मूल स्थान जहां पे इनकी मौजूदगी थी उनसे बहकर किसी दूसरे जगह जाके क्या हो रहा है, जमा हो रहा है। और ये जमाव जो है लगातार चलता रहता है। आग्नेय चट्टानों का अपक्षय भी चलता रहता है, अवसादी चट्टानों का निर्माण भी चलता रहता है और अवसादी चट्टानों का अपक्षय भी चलता रहता है। यानी कि ये एक इस प्रकार की जटिल प्रक्रिया है जिसमें एक तरफ निर्माण और दूसरी तरफ विनाश, ये कंटिन्यूअसली इस प्रकार से चक्र जो है वो चलता रहता है। ठीक है, इन चट्टानों का निर्माण जल और वायु के द्वारा होता है। इन, इन्हें जलज के जलज चट्टान भी कहते हैं, इसको शेल रॉक भी कहते हैं, क्योंकि मुख्य रूप से बात करते हैं जो आपका तलछट जाके जमा हो रहा है, हालांकि वायु भी इसमें सहायता करती है, वायु भी इसमें सहायता करती है, लेकिन मुख्य रूप से जो योगदान होता है वो होता है आपके जल का। ठीक है, जल मुख्य माध्यम का काम कर रहा है, इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं, शेल रॉक्स, यानी कि जल चट्टान भी बोल रहे हैं, जल से बहाकर लाई गई। देखो उदाहरण देखो, सैंडस्टोन, शेल, डोलोमाइट, चूना पत्थर। ठीक है, तो ये आपके आग्नेय चट्टानों के फलस्वरूप, अपक्षय के फलस्वरूप ही बनी है, इसलिए आप आग्नेय चट्टानों को प्राथमिक चट्टान बोल रहे थे। और आप ये भी आप बोला कि इन चट्टानों के संयोग से ही अन्य चट्टानें जो आपकी अवसादी और आगे आने वाली जो चट्टान है उसका निर्माण होता है। ठीक है, चलिए विशेषताओं की बात करते हैं। जैसा कि सबसे पहले तो आपको पता चल गया, इन चट्टानों में परतों का पाया जाना स्वाभाविक है, क्योंकि धीरे धीरे जाके जमा हो रही है, एक साथ कोई भी चट्टान दूसरे स्थान पे जाके जमा नहीं हो सकती। तो दूसरे स्थान पे जाके जमा होने के पीछे जो रीजन है, एक टाइम ड्यूरेशन रिक्वायर होता है, एक पर्टिकुलर समय की आवश्यकता होती है, समय अवधि की आवश्यकता होती है इस कार्य को पूर्ण होने में, तो इस प्रकार से इसमें परतें बन जाती हैं। ठीक है, चलो इन परतों में अगर बात करते हैं, देखो परतों में सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि अगर दो परतों के बीच में कोई भी जीव का अवशेष आ जाता है, जब ये जम रही है, तो उस समय अगर किसी जीव का शरीर वहां पे मौजूद है, अवशेष वहां मौजूद है, तो वो आपका उस चट्टान के अंदर ही जमा हो जाता है। ठीक है, अब उस जमा हुए शरीर को क्या कहेंगे? अभी देखिए, पेड़ व पौधे एवं जीव जंतुओं के अवशेष पदार्थ मूल रूप से पाए जाते हैं एवं कठोर होते हैं। ठीक है, तो इन चट्टानों के बीच में देखिए, ये आपकी इस प्रकार से चट्टान है और यहाँ पे किसी ना किसी जीव का शरीर मौजूद है, तो इसको बोलते हैं जीवाश्म। इसको क्या बोलते हैं? जीवाश्म बोलते हैं, यानी कि फॉसिल। तो फॉसिल जो निकलते हैं, जीवाश्म जो पाए जाते हैं, या जब आप देखते हैं कि चट्टानों की खुदाई के दौरान इस जीव का जो कंकाल है या शरीर है वो मिला, तो ये किस चट्टान में मिलता है? मुख्य रूप से आपकी अवसादी चट्टानों के रूप में। जो परतें हैं उन परतों के बीच में इसकी मौजूदगी पाई जाती है। ठीक है, साथ ही बात करते हैं कि खनिज जो होते हैं, खनिज जो होते हैं, खनिजों की मौजूदगी भी पाई जाती है। जो आप देखते हैं कि तेल या कोई और जो अन्य धातु निकल रही है, तो वो भी मुख्य रूप से इन चट्टानों के बीच में ही पाई जाती है। ठीक है, सूक्ष्म कण ऊपर की परत में एवं बड़े कण नीचे की परतों में पाए जाते हैं। अन्य चट्टानों की अपेक्षा ये छिद्रदार व कोमल होती है। परतें होंगी तो ये जो दाब है उसको कम से कम सहन कर पाएगी और टूट जाएगी, यानी कि ये क्या होती है? कोमल होती है, इनको तोड़ा आसानी से जा सकता है। ठीक है, तो इसमें जीवाश्म की मौजूदगी भी पाई जाती है। अब बात कर रहे हैं यहाँ पे कौन-कौन से मुख्य रूप से जो अवसादी चट्टानें हैं जिनके उदाहरण आप पढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहली है चूना पत्थर, लाइमस्टोन। ये एक महत्वपूर्ण अवसादी चट्टान है। ये चट्टान सीप, सीप, घोंगा, मूंगा एवं पौधों से बनती है, यानी कि इसमें जो अवशेष है वो पाए जाते हैं। खनिजों के मिश्रित होने के कारण इसका रंग सफेद से लेकर भूरे या दूसरे रंग से काले रंगों का भी पाया जाना स्वाभाविक है। तो इन खनिजों, इस चट्टान का जो रंग की अगर बात कर रहे हैं वो मुख्य रूप से डिपेंड करता है कि इसमें खनिज कौन सा मौजूद है। तो इसमें देखो, खनिजों के मिश्रण होने के कारण, इसमें खनिजों का मिश्रण पाया जा रहा है, इसके वजह से इसका रंग सफेद से लेके भूरे और धूसर से लेके काले रंग का होना स्वाभाविक है।
इसमें कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा, देखिए इस इस चट्टान की अगर बात कर रहे हैं, इसमें 40% आपका क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट। 40% से लेकर 98% तक क्या है इसमें कैल्शियम कार्बोनेट है, इसीलिए इसका रंग कैसा होता है, सफेद होता है। इसमें कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा 40 से 98% तक होती है, इसलिए नमक अम्ल के साथ क्रिया करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाती है। ये बात कर रहे हैं आप चूना पत्थर की। चूना पत्थर की बात कर रहे हैं कि ये आपकी नमक और अम्ल के साथ क्रिया करके क्या बनाएगी, CO2 का निर्माण करती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट इसकी विशेषता है। चलिए अब बात करते हैं दूसरा बालू पत्थर, जिसको आप बोलते हैं सैंडस्टोन। ठीक है, चलिए ये बालू पत्थर से बनता है। ये पत्थर ये पत्थर बालू से बनता है। किससे बन रहा है? बालू से। इसमें मुख्य रूप से क्वार्ट्ज, खनिज के कण, सिलिका, लोहा, ऑक्साइड व चूने का संयोजित होते हैं। यानी कि इनमें कौन कौन से होते हैं? क्वार्ट्ज खनिज के कण होते हैं। दूसरा बात कर रहे हैं सिलिका के कण देखे जा सकते हैं, लोहा और ऑक्साइड के साथ साथ इसमें चूना भी पाया जाता है। इन चट्टानों की सतह खुरदरी होती है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, खुरदरी होती है। इनका रंग काला, पीला, गुलाबी, धूसर, लाल आदि हो सकता है। ये सट, ये चट्टानें स्तरित होती है, इनकी मोटाई सेंटीमीटर से मीटरों तक देखी जा सकती है। ठीक है, इनकी मोटाई क्या हो सकती है, सेंटीमीटर में भी पाई जा सकती है और मीटरों तक भी ये गहराई में मौजूद हो सकती है। तो इस चट्टानों की ये विशेषताएं होती है। नेक्स्ट बात कर रहे हैं रूपांतरित, जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपकी, जो आग्नेय और अवसादी में रासायनिक और भौतिक परिवर्तन के फलस्वरूप बनती है। यानी कि आपकी आग्नेय चट्टान जो मूल चट्टान है उसके तलछट से ज, उसके तलछट के जमने से बनी है, उसको अवसादी चट्टान बोल रहे हैं। और इन दोनों का रासायनिक और भौतिक जो संगठन है वो बदल जा रहा है, और बदलने के बाद में जो उत्पाद बना है उस उत्पाद से बनने वाली जो चट्टान होगी वो कौन सी होगी आपकी, कायांतरित। देखिए, या इसको रूपांतरित बोलते हैं। आग्नेय व अवसादी चट्टानों के मूल रूप में देखो, जो ओरिजिनल इसका रासायनिक संगठन है, ओरिजिनल उसका भौतिक संगठन है, उसमें क्या आ रहा है, बदलाव आ रहा है। बदलाव किसी ना किसी माध्यम से आएगा, नेचुरली और आर्टिफिशियली। देखिए, आग्नेय अवसादी चट्टानों के मूल रूप से रासायनिक एवं भौतिक परिवर्तन के उपरांत बनी हुई चट्टानों को रूपांतरित चट्टान कहा जाता है। ठीक है, ये जो परिवर्तन आया है वो किसी ना किसी कारक के द्वारा होता है, और वो कारक कौन कौन सा देखिए, ये परिवर्तन जल, दाब और ताप, मुख्य रूप से क्या है, जल, दाब और ताप के प्रभाव के कारण होता है। इस कारण इन्हें जलीय, अगर जल के द्वारा बनी है तो क्या बोलेंगे, जलीय, ताप का प्रभाव से बनी है तापीय, और दाब का रूपांतरण कहा जाता है। यानी कि जो कारक है, जो प्राकृतिक कारक आप बोल सकते हैं, प्राकृतिक कारक जो है ये अपना अपना प्रभाव दिखा रहे हैं, और इन प्रभाव के फलस्वरूप जो चट्टानों का निर्माण हुआ है, एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि रूपांतरण हुआ है, इसीलिए इसको नाम दिया गया है रूपांतरित चट्टान। ठीक है, ओरिजिनल आपकी जो चट्टान जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट आग्नेय है, दूसरी अवसादी है, इनका रासायनिक संगठन बदल सकता है या भौतिक संरचना जो है उसमें बदलाव आता है, और बदलाव के फलस्वरूप जो बनी है चट्टान उसको बोल रहे हैं आप रूपांतरित चट्टान। देखिए एग्जाम्पल देख लीजिएगा, स्लेट, ठीक है, जो आप लिखने के लिए यूज करते हैं, संगमरमर और सिस्ट। अब देखिए एक तरफ आपका ग्रेनाइट, जनरली आप देखते हैं घरों में, एक तरफ आपका ग्रेनाइट था और दूसरी तरफ आपका संगमरमर यानी कि मार्बल। ग्रेनाइट आपका महंगा होता है और आपका संगमरमर यानी कि मार्बल क्या होता है, सस्ता होता है। वो इसी वजह से होता है कि इसका निर्माण उसमें परिवर्तन के फलस्वरूप हुआ है। ठीक है, जबकि ये आपका ग्रेनाइट क्या था, आपका मूल चट्टानों से बना है, इसलिए क्या होता है, महंगा होता है। रूपांतरित चट्टानों की बात करते हैं, ये भी दो प्रकार की होती है। देखिए किस प्रकार से इसको डिवाइड किया गया है कि ये दो प्रकार कौन-कौन से होंगे, आगे देखते हैं। चलिए, पहला है सल्कित चट्टानें, फोलिएटेड रॉक्स। इसमें क्या होती है, फोल्डिंग्स होती है। ठीक है, सल्कन पाए जाते हैं। देखो कैसे पाए जाते हैं। इन चट्टानों में होने वाली इन सल्किन एक भौतिक दशा होती है, इसके अंतर्गत खनिज प्लेट नुमा समांतर रूप में व्यवस्थित होते हैं। देखिए इस प्रकार से इन चट्टानों का विकास होता है। इस प्रकार से आपको देखने को मिल सकता है। इसमें जो खनिज होंगे वो एक प्लेट नुमा स्ट्रक्चर में मौजूद होते हैं। प्लेट नुमा स्ट्रक्चर में क्या होंगे, मौजूद होंगे, और इस प्रकार से इसको क्या बोल रहे हैं, सल्क्स यानी कि फोलिएशन बोल रहे हैं। तो इनमें आपके खनिज जो होंगे वो प्लेट नुमा समांतर रूप से, एक के ऊपर एक समांतर रूप से क्या है, व्यवस्थित है।
ये दानेदार सल्कित चट्टानें होती है। इसके उदाहरण जैसे नीस, मैग्नेटाइट, सिस्ट इत्यादि होते हैं। यानी कि ये किसके आधार पे हैं, इसका जो निर्माण हुआ है, निर्माण में जो इसका आकार है या आकृति जो है उसके आधार पे ये दो प्रकार की है, जिसमें प्लेट नुमा संरचना में आपके खनिज पदार्थ मौजूद है। ठीक है, प्लेट नुमा संरचना है उसमें आपके ये मौजूद है, तो इसलिए इसको क्या बोल रहे हैं, सल्कित। दूसरा बात करें असल्कित, इसमें कोई प्रकार, किसी प्रकार की कोई आपकी प्लेट्स हैं वो देखने को नहीं मिलती। देखिए इसमें पाए जाने वाले सभी खनिजों के अवयव प्राय समान विमाओं वाले होते हैं, यानी इसमें क्या होगा, समान होंगे, इसमें किसी प्रकार की कोई विमाएं नहीं होंगी, इस प्रकार से होगा। इसमें डोलोमाइट के अतिरिक्त क्वार्टेजाइट अत्यंत कठोर, संगमरमर मध्यम कठोर और असल्कित चट्टानों का उदाहरण है। इसमें क्या होगा आपका, संगमरमर, ठीक है, और क्वार्टेजाइट। तो आपसे सीधा भी पूछा जा सकता है या फिर अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है आपको, ये तो मैंने आपको पहले भी बता दिया था कि रूपांतरित चट्टानों का सबसे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्पल है वो है संगमरमर। लेकिन इसमें भी आप याद रखिएगा कि इसमें किसी प्रकार से कोई फोल्डिंग्स या फोलिएशन नहीं पाई जाती है, सल्कियन का अभाव होता है। कौन से में, संगमरमर में। तो इस प्रकार से आपने चट्टानों के बारे में जानकारी प्राप्त की। अब देखिए इसकी बात करते हैं विशेषताओं की। ये चट्टानें प्राय अत्यंत कठोर एवं आग्नेय चट्टानों की भांति रवेदार होती है। ये सल्कित व असल्कित दोनों प्रकार की होती है। ये चट्टानें क्रिस्टलीय होती है, यानी इसमें क्या होंगे, आपको दाने मिलेंगे, इसमें आपको दाने देखने को मिल सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं मोस्ट इंपोर्टेंट रूपांतरित चट्टानों की। इसमें पहला है आपका सिस्ट। इनकी उत्पत्ति आग्नेय व अवसादी चट्टानों से होती है। बिल्कुल, दाब और ताप के प्रभाव के कारण उसमें रूपांतरित होने से सिस्ट का निर्माण होता है। यानी कि दाब का जो प्रभाव है और ताप का प्रभाव है, ये प्रभाव आपकी जो आग्नेय चट्टानें हैं या अवसादी चट्टानें हैं उनमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तन ला देता है। इसके फलस्वरूप आपके सिस्ट सिल्ट का सिस्ट का निर्माण होता है। देखिए जैसे फेल्सपार के ऊपर क्वार्ट्ज, क्वार्ट्ज के ऊपर माइका की परत, इस प्रकार से क्या होगा, परतें होंगी। ये दानेदार चट्टानें होती है क्योंकि इनके कण क्रिस्टलीय होते हैं। चट्टानों के तोड़ने के बाद उसके स्तर अलग अलग हो जाते हैं। इसकी पतली, इनको पतली होने के कारण विच्छेदित करना कठिन होता है। यानी कि आप चाहे तो इसको अलग अलग कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पतली परतें होती है तो अलग अलग कर पाना पॉसिबल नहीं है। हालांकि इसमें क्या होता है, अलग अलग स्तर पाए जाते हैं। ठीक है, और सबसे इंपॉर्टेंट है आपका मार्बल यानी कि संगमरमर। देखिए मार्बल का जो निर्माण होता है ये होता है आपके चूना पत्थर, लाइम स्टोन से, और लाइम स्टोन एक प्रकार से अवसादी चट्टान है। सिंपली पूछा जाता है कि मार्बल का निर्माण किससे होता है, तो जो अवसादी चट्टान आपकी लाइम स्टोन है, इसमें भौतिक और रासायनिक परिवर्तन होने के फलस्वरूप जो बनती है चट्टान वो होती है आपकी मार्बल संगमरमर। देखिए इसका मुख्य खनिज कैल्साइट होता है। मुख्य खनिज क्या होता है मार्बल में? कैल्साइट होता है। शुद्ध कैल्साइट चूने पत्थर से बना संगमरमर बिल्कुल सफेद होता है। और अगर मैं बात करूं यहाँ पे राजस्थान में, तो राजस्थान में यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बस यही विशेषता है कि आपका बिल्कुल सफेद संगमरमर पाया जाता है। ठीक है, अगर इसमें कोई दूसरा खनिज मौजूद है तो उसके कारण इसका रंग थोड़ा चेंज हो सकता है, लेकिन मुख्य रूप से अगर बात करते हैं, देखिए दे रखा है आपके राजस्थान के नागौर जिले में मकराना, नागौर जो है वहां पे मकराना, और किशनगढ़ ये एक अजमेर, यहाँ का जो आपका संगमरमर निकल रहा है वो बिल्कुल सफेद होता है। इसी प्रकार से बात करें, इसी प्रकार से बात करें आपका जो भैंसलाना है, भैंसलाना में आपका काला संगमरमर निकलता है, काला संगमरमर। ठीक है, तो यहाँ पे इसके जो रंग है वो मुख्य रूप से इंपॉर्टेंट होते हैं। इसकी जो क्वालिटी होती है, क्वालिटी की अगर बात कर रहे हैं तो भैंसलाना राजस्थान में अगर बात कर रहे हैं वहाँ से काला संगमरमर निकल रहा है, और मकराना और किशनगढ़ से अगर बात कर रहे हैं तो वो कहाँ निकल रहा है आपका अजमेर और नागौर में। सो यहाँ पे ये मोस्ट इम्पोर्टेंट चट्टानों के बारे में विशेषताओं का आपने अध्ययन किया है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। अब बात कर रहे हैं कि ये जो चट्टानें हैं वो किस प्रकार से मृदा का निर्माण करने वाले जो खनिज है उसका उत्पादन करते हैं। ठीक है, इन चट्टानों की विशेषताओं के बारे में आपने पढ़ा, इसमें कई सारे खनिज मौजूद हैं। इन खनिजों की प्रकृति किसी की अम्लीय तो किसी की क्षारीय होती है। ये आपके किस प्रकार से मृदा का जो स्केलेटन है, संरचना है, उसका विकास करते हैं। देखिए चट्टानों के विघटन से खनिजों का निर्माण होता है। यहां पे एक चीज इस प्रकार से भी बोली जा सकती है कि चट्टानें खुद इससे बनी होती है। चट्टानें खुद किससे बनी होती है?
खनिजों से बनी होती है। लेकिन यहाँ पे विघटन से क्या हो रहा है, वापस से आपके खनिज बन रहे हैं चट्टानों से। तो इसको किस प्रकार से भी आप कह सकते हैं, आप ये बात भी कह सकते हैं कि खनिज, कई सारे खनिज मिलके क्या बनाते हैं, चट्टाने। और जब चट्टानें टूटती है, इनका विघटन होता है, वेदरिंग होता है, तो आपके वापस से जो खनिज बनाए थे, जो मिलके बने थे, वो अलग-अलग हो रहे हैं। तो चट्टानों के विघटन से कई प्रकार के खनिजों का निर्माण पुनः हो चुका है। खनिज पदार्थ की प्रकृति में पाए जाने वाले समांग अकार्बनिक पदार्थ है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ये अकार्बनिक होते हैं, इसीलिए इनको बोला जाता है मिनरल्स। इनऑर्गेनिक का दूसरा नाम है मिनरल। एक तरफ ऑर्गेनिक होता है, दूसरी तरफ इनऑर्गेनिक। तो इनऑर्गेनिक को अगर आप डिफाइन करना चाहें तो आप मिनरल्स वर्ड जो है वो प्रेफर कर सकते हैं। जिनका रासायनिक संगठन निश्चित होता है, हर खनिज में अलग-अलग रासायनिक संगठन पाया जाएगा। दूसरी चीज क्या है, इनकी निश्चित आकृति होगी या रूप भी हो सकता है। खनिज पदार्थ दो या दो से अधिक तत्वों के रासायनिक योग से बनते हैं, यानी खनिज जो है वो अकेला भी हो सकता है और किसी अन्य खनिज के साथ मिलके यौगिक रूप में भी हो सकता है। निश्चित संगठन में ऐसे रासायनिक यौगिकों को जो दो या दो से अधिक तत्वों से मिलके बनते हैं खनिज कहलाते हैं। इस प्रकार प्रत्येक खनिज एक रासायनिक यौगिक होता है। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि रासायनिक यौगिक इस वजह से है क्योंकि उसका एक डेफिनेट आकार है, आकृति है, एक रंग है और एक विशेषता होती है, एक विशेष चमक होती है। जिस प्रकार से बात करते हैं कि अलग-अलग स्थानों पे अलग-अलग मृदाओं के रंग पाए जाते हैं, तो वो मृदा के जो रंग है इन्हीं खनिजों के परिवर्तन के कारण विकसित होते हैं। मान लीजिए किसी खनिज का रंग ब्लैक है, काला है, तो उससे बनने वाली या उसकी मौजूदगी से मृदा का रंग भी काला होगा। ठीक है, तो ये मृदा का उत्पादन करने वाले खनिज होते हैं। देखिए, खनिजों के, खनिज पदार्थों के गुणों की बात करते हैं, यानी कौन-कौन से गुण होते हैं। ये जो गुण होंगे वही आपके मृदा में देखने को आपको मिलेंगे, क्योंकि मृदा के लिए ये क्या है, मूल पदार्थ है। खनिज विभिन्न प्रकार के रंगों के होते हैं, जैसे नीले, हरे, पीले। खनिजों में विभिन्न प्रकार की चमक होती है, एक विशेष चमक होती है, जैसे स्वर्ण, सोने में अलग ही चमक होती है, कॉपर आदि में एक निश्चित धात्विक चमक होती है। इसी प्रकार से बात कर रहे हैं कांच, डायमंड आदि में अधात्विक चमक होती है। खनिज पदार्थों का अपना अपना विशेष आकार होता है, जिसे रवा कहते हैं। इसको क्या कहेंगे, रवा, यानी कि जो इसका आकार होगा उसको क्या बोल रहे हैं, रवा। जैसे बात करें चतुष्कोणीय, ट्राईमेट्रिक, मोनोक्लिनिक, ट्राइक्लिनिक, षटभुजाकार आकार के हो सकते हैं। ठीक है, खनिज पदार्थ बहुत कठोर होते हैं, जैसे बात करें हीरा, हीरा एक ऐसा खनिज है जो बहुत ज़्यादा कठोर होता है, ठीक है, इसीलिए आपके जो कांच है उसको काटने के लिए हीरे का प्रयोग किया जाता है। कुछ खनिज पूर्ण पारदर्शी होते हैं, जैसे बात कर रहे हैं आपके कांच, कुछ अल्प पारदर्शी, वो कुछ अपारदर्शी होते हैं, वो डिपेंड करता है। कुछ खनिज अधिक भारी, कुछ मध्यम भार के तथा कुछ हल्के होते हैं। खनिजों के भार के अपेक्षित घनत्व से प्रकट करते हैं, यानी कि भार क्या होता है, अपेक्षित घनत्व। और अपेक्षित घनत्व की बात कर रहे हैं, सीधा सा आप देख सकते हैं कि अपेक्षित घनत्व जो होगा, किसी पदार्थ पे जितनी गुरुत्वाकर्षण बल लग रहा है तो उसको वजन में मापने के लिए आप सीधा माप सकते हैं, ठीक है। तो ये विशेष रूप से गुण होते हैं आपके खनिजों के। अब देखिए बात करते हैं कि खनिजों के गुणों की बात करने के साथ साथ जो मुख्य रूप से खनिज है उन खनिजों की आप विशेषताओं के बारे में जान चुके हैं। अब उनको विशेषताओं के आधार पे या उनकी जो उत्पत्ति हुई है उसके आधार पे किस प्रकार से वर्गीकृत किया गया है ये बात देखते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं उत्पत्ति के आधार पे वर्गीकरण। उत्पत्ति के आधार पे आपके मुख्य रूप से दो प्रकार के खनिज होंगे, एक प्राथमिक और दूसरा द्वितीयक। वही जिस प्रकार से चट्टानों की अपन ने बात करी कि मूल लावे से बन रही है उन चट्टानों को आग्नेय यानी कि प्राथमिक बोला, और इसमें परिवर्तन आने से बन रही है वो सारी की सारी द्वितीयक। देखिए बात करते हैं प्राथमिक, जब खनिज पदार्थों का निर्माण चट्टानों के निर्माण के समय होता है। देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि बनने का समय क्या है। निर्माण के समय पिघले हुए द्रव पदार्थ के ठंडा होकर ठोस अवस्था में जमने से होता है, वही जो आग्नेय चट्टानों में मुख्य रूप से पाए जा रहे हैं, ठोस अवस्था में जमने से होता है। तो ऐसे खनिज पदार्थों को प्राथमिक खनिज कहते हैं। ये खनिज चट्टानों के आवश्यक संगठक होते हैं, इसलिए इन्हें आवश्यक खनिज भी कहते हैं। इनका आकार दो म्यू से लेके 0.002 mm से अधिक होता है। द्वितीय खनिजों का निर्माण इन्हीं से होता है। वही सीधी सी बात है कि प्राथमिक जो पहले बना है उसको प्राथमिक, और जो प्राथमिक में कुछ बदलाव आने से बना है उसको द्वितीय खनिज के रूप में आप दर्शाएंगे। द्वितीय खनिजों का निर्माण इन्हीं से होता है। उदाहरण quartz, orthoclase, muscovite, biotite, hornblende, augite, olivine, mica, feldspar, चूना पत्थर और मैग्नीसाइट। तो ये सारे के सारे चट्टान आपके किससे बने हैं, खनिज किससे बने हैं, आपके मूल लावा जो है, मैग्मा जो है उससे बने हैं। इसी प्रकार से बात करते हैं द्वितीय खनिज। मूल खनिजों या चट्टानों के ऊपर जलवायु या रासायनिक संबंधी कारकों से, देखो एक तो प्रभाव पड़ रहा है जलवायु का, ताप और दाब का, और दूसरा इसकी रासायनिक अभिक्रियाओं के फलस्वरूप जो परिवर्तन होता है उससे निर्मित आपके खनिज क्या कहलाएंगे, द्वितीय खनिज। इनके कणों का आकार दो म्यू से कम होता है। इनके कणों का आकार क्या होता है, दो म्यू से कम होता है। उदाहरण पाइराइट्स, Gibbsite, gypsum, apatite, haematite, kaolinite, illite, montmorillonite और जियोलाइट। तो ये सारे के सारे आपके क्या हो गए, महत्वपूर्ण खनिज हो गए, ठीक है, जिसमें प्राथमिक और द्वितीयक। ये किसके आधार पे है, उत्पत्ति के आधार पे। देखिए इसी प्रकार से बात करें रासायनिक संगठन के आधार पे। रासायनिक संगठन जो होता है उसके आधार पे इनकी कई सारी कैटेगरी बनाई गई है। देखिए बात करते हैं तत्व। तत्व के रूप में कौन कौन से, देखो हीरा, हीरा है, गंधक आदि किस समूह में आते हैं आपके तत्व रूप में। इसी प्रकार से ऑक्साइड, इसके अंतर्गत क्वार्ट्ज, हीमेटाइट, मैग्नेटाइट, लाइमोनाइट आदि आते हैं। कार्बोनेट वर्ग, इसके अंतर्गत कैल्साइट, डोलोमाइट, मैग्नेटाइट, साइनेटाइट आदि आते हैं। फेल्सपार, ये खनिज अधिक महत्वपूर्ण है। ये क्या होते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है उन्हीं को याद रखना है, बाकी सारी चीजें इतना आप याद नहीं कर पाएंगे। तो इसमें सिर्फ नाम याद रखने हैं कि तत्व में कौन सा है, रासायनिक संगठन के आधार पर कितने हैं। अब देखिए फेल्सपार ग्रुप में है वो दो भागों में बांटा गया है, इन्हें दो भागों में विभाजित किया जाता है। देखिए कौन कौन से दो वर्ग हैं, ऑर्थोक्लेज फेल्सपार। सबसे पहला कौन सा है, ऑर्थोक्लेज। ये अम्लीय चट्टानों का विशेष अंग माना जाता है। मृदा में प्राप्त होने वाला पोटास इसी के अपशय से होता है, यानी कि मुख्य रूप से जो पर्टिकुलर खनिज है वो एक विशेष पोषक तत्व की सप्लाई करता है। तो अगर आपसे पूछा जाता है कि मृदा में आपका पोटास, पोटेशियम जो है वो किस खनिज के अपशय से प्राप्त होगा, तो इसका क्या हो जाएगा आपका ऑर्थोक्लेज फेल्सपार। ठीक है, ऑर्थोक्लेज फेल्सपार के जल विश्लेषण से क्ले खनिजों का निर्माण होता है जो चिकनी मिट्टी का मुख्य अवयव होता है। यानी कि ये ऑर्थोक्लेज फेल्सपार ही आपके क्ले के पार्टिकलों का निर्माण करता है। प्लेजी plagioclase feldspar, calcium feldspar, sodium feldspar, soda lime feldspar, ये आपके सेकेंडरी या जो दूसरे प्रकार के ऑर्थोक्लेज के अलावा है। इसी प्रकार से बात कर रहे हैं माइका वर्ग। देखो माइका, इसकी रचना अति संकीर्ण होती है। ये पोटेशियम, हाइड्रोजन, आयरन, मैग्नीशियम तथा लिथियम आदि का निर्माण करता है। के हाइड्रेट एल्यूमिनियम ऑर्थोसिलिकेट होते हैं, ये दो प्रकार के होते हैं। मस्कोवाइट यानी कि सफेद माइका, ये पोटेशियम एल्यूमिनियम सिलिकेट होता है। दूसरा बात करते हैं बायोटाइट, ये काली माइका होती है। ठीक है, तो जो दो दो वर्गीकृत वर्गीकरण दिए गए हैं, फेल्सपार को दो भागों में बांटा गया है, माइका को दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। एपेटाइट वर्ग ये क्रिस्टलीय कैल्शियम फॉस्फेट होता है, मृदा फॉस्फेट का स्रोत होता है। हॉर्न ब्लेड की बात कर रहे हैं, हॉर्न ब्लेड कौन सा हो गया देखो, इसके अंतर्गत aluminium silicate, calcium silicate, magnesium silicate, iron silicate. तो ये आपके मेजर खनिजों के वर्गीकरण तत्वों के आधार पर किए गए हैं। तो ये सारा का सारा आपने डिटेल से पढ़ा। नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें इसको किस प्रकार से वेदरिंग होता है या किस प्रकार से इसमें रासायनिक भौतिक परिवर्तन आते हैं, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। अभी के लिए इतना ही। Thank you so much.